दोस्तों अगर वैसे देखा जाए तो साल 2023 पूरी तरह से बॉलीवुड के किंग खान Shahrukh khan के नाम रहा, क्योंकि साल 2023 में Shahrukh khan की फिल्म पठान और उसके बाद जवान Box Office पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर हुई थी, जिन्होंने 1000 करोड़ से भी ज्यादा की कमाई की थी। लेकिन वहीं दूसरी तरफ डंकी भी कहां पीछे रहने वाली है, फिल्म Box Office पर पूरी तरह से क्लीन सुपरहिट हो चुकी है। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते होंगे, पिछले गुरुवार यानी कि इक्कीस दिसंबर को सिनेमाघरों में बॉलीवुड के किंग खान Shahrukh khan की फिल्म डंकी रिलीज हुई थी, जिसको आज सिनेमाघरों में नौवां दिन चल रहा है। यानी कि सिनेमाघरों में ये फिल्म आठ दिन पूरे कंप्लीट कर चुकी है। और फिलहाल इस वीडियो में हम बात करेंगे Shahrukh khan की फिल्म डंकी अपने पहले आठ दिनों में इंडिया के अंदर टोटल कितनी कमाई करने में कामयाब रही, वहीं फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है और आज अपने नौवें दिन ये फिल्म कितनी कमाई करने वाली है और फिल्म का नौ दिनों का total world wide box office collection कितना हो जाएगा। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप बॉलीवुड के किंग खान Shahrukh khan को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर मैं बात करूं फिल्म डंकी की तो इस फिल्म की मैं जितनी तारीफें करूं कम है। वाकई राजकुमार ईरानी एक बेहतरीन डायरेक्टर है और जिस तरह की फिल्मों के लिए वो जाने जाते हैं, डंकी ठीक वैसा ही इरादों पर बिल्कुल खरा उतरी है। कोई भी दर्शक ऐसा नहीं निकला जिसने डंकी फिल्म की बुराई करी हो और डंकी फिल्म ने यही वजह है कि Box Office पर अभी तक अच्छी कमाई करी है। अगर मैं डंकी फिल्म की बात करूं तो दोस्तों जब ये फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी तो जो भी दर्शक इस फिल्म को थिएटर से देखकर निकल रहा था वो फिल्म की तारीफें करते करते नहीं थक रहा था। हालांकि डंकी फिल्म ने अभी तक अच्छी कमाई करी है, लेकिन आपको पता होगा कि प्रभास के सलार का सबसे बड़ा चैलेंज था फिल्म डंकी के सामने। मैं तो कहता हूं कि शायद अगर कोई और सुपरस्टार होता तो शायद डंकी फिल्म Box Office पर उतनी कमाई नहीं कर पाती जितना कि Shahrukh khan की स्टारडम की वजह से फिल्म कर रही है, क्योंकि सलार नॉर्थ इंडिया में भी अच्छी खासी कमाई कर रही है, यानी कि हिंदी भाषा में काफी बढ़िया दिल जीता है फैंस का फिल्म सलार ने, और सलार से जैसी उम्मीदें थी ठीक वैसी कमाई वो कर भी रही है। लेकिन बावजूद इसके डंकी फिल्म ने जिस तरह से Box Office पर कामयाबी के झंडे गाड़े हैं, जिस तरह से इस फिल्म ने कमाई की है, वो वाकई काबिल तारीफ और देखने लायक है। आपको बताता चलूं मैं कि Shahrukh khan के साथ विकी कौशल, तापसी पन्नू और बमन ईरानी इस फिल्म में अहम किरदारों में थे और फिल्म का बजट डेढ़ सौ करोड़ रुपए से भी कम का था। डंकी फिल्म ने अपने पहले दिन यानी कि ओपनिंग डे पर उनतीस करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई सिर्फ इंडिया से नेट की थी, तो वहीं फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन अट्ठावन करोड़ रुपए था। और अपने पहले ही दिन डंकी फिल्म ने यह बता दिया था कि यह फिल्म Box Office पर चलने वाली है। उसके बाद दूसरे दिन बीस करोड़ पचास लाख रुपए, तीसरे दिन पच्चीस करोड़ इकसठ लाख रुपए और तीसरे चौथे दिन फिल्म ने कमाए थे तीस करोड़ सत्तर लाख रुपए। और अपने चार दिनों के वीकेंड पर Shahrukh khan की फिल्म डंकी एक सौ पांच करोड़ तिरसठ लाख रुपए इंडिया से नेट कर चुकी थी, तो वहीं फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन दो सौ छह करोड़ रुपए था। उसके बाद अगर मैं बात करूं फिल्म के पूरे सात दिनों के ऑफिशियल Box Office Collection की, तो सातवें दिन फिल्म ने कमाए थे दस करोड़ पचास लाख रुपए और फिल्म की जो सात दिनों की इंडिया में नेट कमाई थी वो एक सौ करोड़ रुपए हो चुकी थी। फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन एक सौ बयासी करोड़ पचास लाख रुपए हो गया था। ओवरसीज से फिल्म ने कमा लिए थे एक सौ बाईस करोड़ पचास लाख रुपए। और कुल मिला के Shahrukh khan की फिल्म डंकी पूरे वर्ल्ड में अपने पहले सात दिनों में तीन सौ पांच करोड़ रुपए कर चुकी थी। जहां दोस्तों तीन सौ पांच करोड़ रुपए ये कोई छोटे मोटे नंबर नहीं है, ये बहुत बड़े नंबर है और ये फिल्म Box Office पर अपने पहले सात दिनों में ही सुपरहिट हो चुकी है। आठवें दिन फिल्म का कलेक्शन रहा आठ करोड़ रुपए का और आज नौवें दिन भी जो ऑक्यूपेंसी आज दर्ज कर रही है फिल्म वो भी यही बता रही है कि फिल्म आज भी कम से कम आठ करोड़ रुपए करने वाली है। और फिल्म की नौ दिनों की टोटल कमाई एक सौ अड़सठ करोड़ रुपए इंडिया से नेट हो जाएगी, तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में तीन सौ पैंतीस करोड़ रुपए कर रही है, जो कि काबिल तारीफ है और फिल्म Box Office पर सुपरहिट हो चुकी है। लेकिन दोस्तों आपने कौन से शहर कौन से सिटी में फिल्म डंकी देखी है और आपको कैसी लगी थी फिल्म डंकी, कमेंट में जरूर बताइएगा।